घिसे हुए जोड़, हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द व सूजन दोस्तों, अगर आपकी हड्डियों से उठते बैठते चलते फिरते कट कट की आवाज़ आती है, हमेशा ही हड्डियाँ दुखती रहती है, हड्डियाँ कमज़ोर हो गई है, तो उसके लिए आज मैं आपको बेहद ही खास नुस्खा बता रही हूँ दोस्तों। आप इसे आजमा कर हड्डियों के दर्द, सूजन और जो आपको उठते बैठते समस्या हो रही है, जोड़ अकड़ से रहे हैं, जकड़ रही है हड्डियाँ, तो उसमें आप जो है पूरा पूरा फ़ायदा ले सकते हो। बहुत ही खास नुस्खा है, घरेलू नुस्खा। इसे आप एक बार बनाकर और महीने भर तक इस्तेमाल करना, आपको पूरा पूरा फ़ायदा नज़र आ जाएगा। जब आप आजमाएंगे ना तो इसे खुद कमेंट करके बताएंगे, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। ये नुस्खा जो है आजमाया हुआ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें मैं आपको दो नुस्खे बताने वाली हूँ, दोनों ही आपको आजमाने होंगे और अपनी इस समस्या से छुटकारा पा लेना। महीने भर में आपको पूरा पूरा फ़ायदा नज़र आ जाएगा। सबसे पहले आप देख रहे हैं सामग्री में हमने लिया है दोस्तों मेथी दाना। मेथी दाना आपको लेना है। दूसरी जो चीज़ इसके साथ में आप लेंगे वो है दोस्तों जायफल। मेथी दाना और जायफल दोनों ही हड्डियों के दर्द के लिए, कमज़ोर हड्डियों के लिए रामबाण है दोस्तों। जितना भी दर्द होता है उसे खींचकर पूरा बाहर कर देता है जायफल। जितना भी आपकी हड्डियों में, जोड़ों में दर्द, सूजन, कटकट की आवाज़, यानी कि विटामिन्स की कमी के कारण आपकी हड्डियां और जोड़ कमज़ोर हो चुके हैं, मेथी पूरा रिपेयर कर देती है आपके जोड़ों को। ये समझिए बहुत बढ़िया होती है हड्डियों और जोड़ों के लिए। इसके साथ साथ आपके शरीर में और भी बहुत सारे फायदे करती है दोस्तों। कई बार हमारी हड्डियों और जोड़ों में जो दर्द होते हैं ना दोस्तों, बहुत ज़्यादा वजन होने के कारण भी हो जाती है, तो ये आपके वजन को भी कंट्रोल करती है, पेट की चर्बी को भी कम करती है और साथ में जो जायफल है ये पूरी तरह से आपके जो शरीर का दर्द होता है उसको हटाता है दोस्तों। तो इसमें दो नुस्खे बताऊंगी, दोनों ही आप ध्यान से देखना और फिर आप इनके जिनको भी समस्या है इनको आप आजमा सकते हो बनाकर। जायफल हड्डियों जोड़ों के दर्द के साथ साथ शरीर के दर्द दूर करने के साथ साथ दोस्तों आपकी अनिद्रा की जो समस्या होती है उसके लिए बढ़िया होता है, स्किन की समस्या होती है उनके लिए बढ़िया होता है। आयुर्वेद में भी इसका बहुत ज़्यादा महत्व है, इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है नुस्खों के लिए। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले हमें किस तरीके से कौन सा नुस्खा तैयार करना है। पहले हम जायफल वाला नुस्खा देख लेते हैं दोस्तों। ये जो नुस्खा है ना, इसको आप एक बार बनाकर महीने भर तक रख सकते हो, रोज़ाना इस्तेमाल कर सकते हो। आप देख रहे हैं हमारे पास है दोस्तों यहाँ पे जायफल का पाउडर। जायफल जो होता है ना बहुत हार्ड होता है, आप इसका पाउडर बनाते हैं तो आसानी से नहीं बन पाता है, लेकिन आज जो आपको ट्रिक बता रही हूँ ना, एकदम ही आसान ट्रिक, आप जो है दो मिनट के अंदर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे इस ट्रिक से।
तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसका बारीक पाउडर बनाने के लिए, वैसे तो आप इसे ग्रेट करके ग्रेटर से भी इसका पाउडर बना सकते हो, लेकिन एक जायफल ग्रेट करने में आपको कम से कम 20 मिनट का टाइम लग जाएगा, जो कि इतना टाइम किसी के पास नहीं होता है आजकल। अब जो दूसरा आसान तरीका आपको मैं बताने जा रही हूँ ना, उसमें आपको क्या करना है, आपको लेना है जायफल। एक जायफल का आप एक साथ बनाकर रख लेना, या फिर आप इसे महीने भर का इकट्ठा बना रहे हैं तो दो जायफल का इस्तेमाल करना। दोनों जायफल को आपको क्या करना है, एक कढ़ाई या तवा ले लेना है जिस पे रोटियां बनाते हैं ना, तवे पे आप उस पे जायफल को आप उस पे डाल लेना और इसको हल्का सा सेक लेना गरम तवे पे। पलटते रहना साथ साथ, एक जगह ही नहीं छोड़ देना, नहीं तो एक साइड से सिक जाएगा, एक साइड से कच्चा रह जाएगा और जल जाएगा। टाइम नहीं लगेगा, दो मिनट के टाइम में ये हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल पलट पलट कर सेक लेना। जब आपको इसके ऊपर इसका एसेंशियल जो ऑयल होता है ना, वो आपको दिखाई देने लगे और ये हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाता है और फूल जाता है, वैसा आपको नज़र आने लगे ना, एक दो मिनट में ही आपको गैस का फ्लेम बंद कर देना है और फिर इसको तोड़कर छोटे ग्राइंडर जार में पीस लेना। ऐसा ही पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा, बिल्कुल बारीक, वो भी दो मिनट में। बस इसी पाउडर का हम इस्तेमाल करेंगे इस नुस्खे के लिए दोस्तों। इसमें आपको पाउडर का ही इस्तेमाल करना है। इसके साथ में अगली जो चीज़ हमें लगेगी वो है दोस्तों सरसों का तेल। आपको एक बार में कम से कम 100 ग्राम सरसों का तेल लेना है, 150 ग्राम भी ले सकते हो। दो जायफल अगर आप ले रहे हैं तो 150 ग्राम तक तेल लेकर तैयार कर सकते हो दोस्तों। उसमें आपको क्या करना है, एक कढ़ाई लेनी है, आपको लोहे का बर्तन लेना है इसके लिए, और उसमें आप जो है जायफल का पाउडर डालेंगे जितना आपने बनाया है। एक जायफल से बना रहे हैं आप इसमें तो आप सेवेंटी फाइव एम एल जो है ऑयल ले सकते हो। दो ले रहे हैं तो डेढ़ सौ एम एल तक आप जो है इसमें ऑयल ले सकते हो। उसके साथ में आपको पाउडर मिक्स कर लेना है और एकदम धीमी आंच पर पाँच मिनट तक आपको इसे कम से कम पकाना है। जब इसमें बॉइल्स आ जाएगा ना, एक बार फुल रखना आँच, उसके बाद में जैसे आपको लगे गर्म हो गया है धीमा कर देना, पाँच मिनट पकाना। उसके बाद में आपको ये ऑयल बनाकर जार में भर के रख लेना है किसी में, ठंडा होने के बाद में। और रोज़ाना इसमें से आपको एक दो चम्मच अलग से एक कटोरी में निकालना है, उसको हल्का सा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गैस पे रख के गर्म ना करना। बिल्कुल ये समझिए कि आपको सिर्फ कटोरी ही गर्म करनी है, बस इतना हल्का सा गुनगुना सा ऑयल होना चाहिए। उससे आपको डेली मसाज करनी है। इसको आप दिन में दो बार कर सकते हो दोस्तों, या फिर शाम को आप अच्छे से मसाज करके और सो जाइए, सुबह उठ के गुनगुने पानी के साथ में आप नहा सकते हो। इस तरीके से महीने भर लगातार करना, हाथ पैर कमर घुटने जहाँ पे भी आपको दर्द है कलाई में। इसके साथ साथ आपको एक नुस्खा और बता रही हूँ, जो नुस्खा आपको खाने के लिए इस्तेमाल करना है दोस्तों। खाने में आप जो है इस तरीके से डेली इसको इस्तेमाल करना और फिर देखना आप कमाल, आपकी हड्डियों जोड़ों का दर्द, कटकट की आवाज़, अकड़न जकड़न सब दूर हो जाएगी इस नुस्खे को अगर आप आजमाते हैं तो।
ये लिया हमने मेथी दाना, जो शुरू में आपको दिखाया था दोस्तों। मेथी दाना जो होता है ना, हड्डियों जोड़ों के दर्द के लिए, सूजन के लिए, जिनकी भी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई है, उन सभी में ये बेहद फ़ायदा करता है। आप इसे एक बार आजमा कर देखना, जिनको भी समस्या है, चाहे आपके घुटनों में दर्द है, कलाई में दर्द है, आपको हड्डी के कारण कमर में दर्द है, या फिर आपके हाथों पैरों की हड्डियाँ दुख रही हैं, यहाँ तक कि जिनकी नस चढ़ती है ना, बाइटे वगैरह आते हैं, क्रम्स वगैरह आते हैं पैरों में या वैसे, उसमें भी ये फ़ायदा करती है। मेथी जो होती है आपके वजन को भी कंट्रोल करती है, और जिनको कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो जाती है, बैड कोलेस्ट्रॉल शरीर में बढ़ जाता है, उसको भी ये ठीक करती है दोस्तों, कम करती है। कोलेस्ट्रॉल जो होता है ना, जो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है वो आपके लिए अच्छा होता है, लेकिन जब शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लग जाता है तो समस्याएं आती हैं इसी तरह की, नसों के दर्द, हड्डियों के दर्द, उसमें भी बेहद फ़ायदा करती है। तो आपको जो है ना, एक बार में 500 ग्राम मेथी दाना लाकर उसको हल्का सा ड्राई रोस्ट करना और उसको इस तरह का दरदरा पीस के रख लेना, बहुत बारीक पाउडर नहीं बनाना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, एकदम दरदरा सा। और इसका आपको रोजाना सुबह सुबह खाली पेट आधा चम्मच लेना है एक गिलास गुनगुने पानी के साथ में। इसके बाद में आपको एक घंटे तक कुछ भी नहीं खाना पीना है, यहाँ तक कि चाय वगैरह भी नहीं लेनी है। पानी लेना चाहते हैं तो ले सकते हो आप। फिर इसके एक घंटे बाद में आप जो है चाय वगैरह, अपना नाश्ता वगैरह ले सकते हैं। इसी तरीके से रेगुलर लेना आप इसे, इन दोनों नुस्खों को महीना भर आजमाना, आप एकदम ठीक होने लगेंगे दोस्तों। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।